हेलो एवरीवन, कल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल्स देखते हैं। मैंने 17800 का लेवल दिया था और 17900 का, इसी में कंसोलिडेट करा, इसे ब्रेक नहीं किया है अभी भी। और मुझे लगता है जब तक ये ब्रेक नहीं करे तब तक हमें ज़्यादा ट्रेड नहीं करना चाहिए, क्वांटिटी कम रख के ही ट्रेड करनी चाहिए। अगर सपोर्ट लेवल पे या फिर रेजिस्टेंस लेवल पे कोई बियरिश या बुलिश पैटर्न बनाता है तो ही अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करना था। बट अब मंडे को क्या हो सकता है कि ब्रेक आ सकता है एक डायरेक्शन में और अपवर्ड डायरेक्शन में ब्रेक करने की ज़्यादा चांसेस है। 17900 अगर ब्रेक करता है थर्टी ट्वेंटी थर्टी मिनट्स ये लेवल पे कंसोलिडेट करके अपवर्ड मूव देता है तो अच्छी रैली आ सकती है। अगर 17800 के आसपास बेयरिश होता है और कंसोलिडेट करके ब्रेक करता है तो डाउन साइड भी चांसेस है। नेक्स्ट देखते हैं bank Nifty one hour time frame, ये भी कंसोलिडेशन में है। 41700 का लेवल ब्रेक करता है कल तो इसे बाइंग साइड ले सकते हैं। अगर 41291 है सपोर्ट पे आता है तो वापस ऊपर जा सकता है। अगर इस लेवल पे बेयरिश होता है तो नीचे जा सकता है। बट मैं कब ट्रेड करूँगी, 41700 का ब्रेक होकर ऊपर जाता है तभी मैं ट्रेड करूँगी। अगर ये सपोर्ट रेजिस्टेंस तोड़ते हैं तो ही डायरेक्शनल मूव मैं कैप्चर करूँगी।